दोस्तों, आज एक ऐसे शख्सियत का जन्मदिन है जिन्होंने भारतीय क्रिकेट को हमेशा के लिए बदल दिया। जी हाँ, इंडियन क्रिकेट कहें और उसमें इनका नाम ना आए, ऐसा हो ही नहीं सकता। आज ही के दिन 1981 में रांची, तब बिहार, आज झारखंड में महेंद्र सिंह धोनी का जन्म हुआ था। आज mahi, कैप्टन कूल, एमएसडी और थाला के नाम से भी जाने जाने वाले धोनी ने जब अपने करियर की शुरुआत की थी तो किसी ने शायद ये नहीं सोचा था कि आगे चलकर यही लंबे बालों वाला लड़का टीम इंडिया का करिश्माई कप्तान बने, और शायद धोनी को भी नहीं पता था। एक विकेट कीपर के तौर पर धोनी को टीम में शामिल किया गया था। धोनी ने विकेट कीपिंग के साथ साथ अपने बल्लेबाजी से भी टीम मैनेजमेंट को प्रभावित किया। 2007 में बड़े बड़े दिग्गजों के होते हुए भारतीय टीम बांग्लादेश से हारकर वर्ल्ड कप से बाहर हो गई। फिर उसी साल साउथ अफ्रीका में सबसे पहली बार टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप खेला गया। इस बार टीम मैनेजमेंट ने युवाओं से सजी टीम साउथ अफ्रीका भेजने का फैसला किया और कप्तान महेंद्र सिंह धोनी को बनाया गया। धोनी ने भी मौके को भुनाते हुए एक करिश्माई कप्तान का नमूना पेश किया और टीम इंडिया को पहला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जितवाया। उसके बाद से धोनी ने पीछे मुड़कर नहीं देखा और ना ही उनकी कप्तानी में भारतीय टीम ने। उसके बाद धोनी की कप्तानी में टीम इंडिया एक के बाद एक सारे टूर्नामेंट में जीत दर्ज करती चली गई। World cup 2011, champions trophy 2013, Asia cup 2010, 2016 और न जाने कितने ही बायलैटरल सीरीज। धोनी ने 2007 से 2017 तक टीम इंडिया की लिमिटेड ओवर्स में कप्तानी की। वहीं टेस्ट क्रिकेट में वो 2008 से 2014 तक टीम इंडिया के कैप्टन रहे। टेस्ट क्रिकेट में भी धोनी ने टीम इंडिया को चैंपियन बनाया। अपनी कप्तानी में धोनी ने टीम इंडिया को न्यूजीलैंड और वेस्टइंडीज में टेस्ट सीरीज जितवाया। यही नहीं, 2008, 2010 और 2013 में टीम इंडिया ने ऑस्ट्रेलिया को हराकर बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी पर कब्जा किया। 2009 में धोनी की कप्तानी में टीम इंडिया ने पहली बार टेस्ट रैंकिंग में पहला स्थान प्राप्त किया। इंडियन प्रीमियर लीग में धोनी ने अपनी टीम चेन्नई सुपर किंग्स को 3 बार आईपीएल चैंपियन बनाया। खेलों में उनके विशिष्ट योगदान के लिए धोनी को साल 2007 में राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार से नवाजा गया। 2008 और 2009 में वो आईसीसी ओडीआई प्लेयर रहे। लगातार 2 साल यह अवार्ड जीतने वाले वे पहले खिलाड़ी हैं। फिर उनको 2009 में पद्मश्री मिला और 2008 में पद्म भूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया। धोनी को साल 2009, 2010 और 2013 में आईसीसी वर्ल्ड टेस्ट 11 का कप्तान चुना गया। इतना ही नहीं, उनको रिकॉर्ड 8 बार आईसीसी वर्ल्ड ओडीआई, इतना ही नहीं, उनको रिकॉर्ड 8 बार आईसीसी वर्ल्ड ओडीआई 11 टीम के लिए चुना गया, जिसमें से 5 बार कप्तान के तौर पर। 1 नवंबर 2011 को भारतीय टेरिटोरियल आर्मी ने उनको लेफ्टिनेंट पद से सम्मानित किया। कपिल देव के बाद धोनी यह सम्मान पाने वाले दूसरे क्रिकेटर हैं। रिकॉर्ड की बात करें तो धोनी के नाम कप्तानी और विकेट कीपिंग में कई सारे रिकॉर्ड दर्ज हैं। 2016 में M S Dhoni the untold story film आई थी जो उनके जीवन पर बनाई गई थी। 30 दिसंबर 2014 को धोनी ने टेस्ट क्रिकेट को अलविदा कह दिया था। वहीं 15 अगस्त 2020 को उन्होंने इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की थी। धोनी को हम लोगों ने आखिरी बार टीम इंडिया की जर्सी में साल 2019 में देखा था। वर्ल्ड कप 2019 के सेमीफाइनल में न्यूजीलैंड के खिलाफ टीम इंडिया को हार का सामना करना पड़ा था और यही धोनी का आखिरी इंटरनेशनल मैच था। संयोग देखिए कि अपने पहले इंटरनेशनल मैच में धोनी रन आउट हुए थे और अपने आखिरी मैच में भी धोनी रन आउट ही हुए। इसमें कोई शक नहीं कि धोनी अब तक के टीम इंडिया के सबसे सफल कप्तान हैं और उनके जैसा खिलाड़ी या कप्तान मिलना अब मुश्किल जान पड़ता है। ये बात सभी मानते हैं, चाहे वो फैंस हों या फिर खिलाड़ी। धोनी ने कई युवा खिलाड़ियों को तराशा और एक मैच विनर बनाया। रोहित शर्मा, भुवनेश्वर कुमार, के राहुल, सुरेश रैना, रविंद्र जडेजा और आर अश्विन सब उन्हीं की देन है। धोनी से पहले टीम इंडिया की ताकत उसकी बैटिंग थी, लेकिन धोनी के आने के बाद टीम इंडिया बॉलिंग और फील्डिंग में भी अव्वल हो गई और यही कारण है कि टीम ने इतने सारे टूर्नामेंट में जीत हासिल की। धोनी ने अपने फैसलों की बदौलत टीम इंडिया को कई हारे हुए मुकाबले जितवाए हैं। भारतीय क्रिकेट के लिए धोनी के योगदान को कभी भी भुलाया नहीं जा सकता और आज के दिन हम भारतीय फैंस धोनी को तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं और आज इस महान कप्तान के जन्मदिन के मौके पर आप भी उनके नाम खास संदेश दे सकते हैं। कमेंट सेक्शन में आप भी धोनी के नाम संदेश दें। तो अभी के लिए इतना ही। क्रिकेट से जुड़ी खबरों के साथ हम फिर हाजिर होंगे। अभी दीजिए इजाजत। धन्यवाद।